गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। Pragya School के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम आज chapter number fifth, eighth mathematics में chapter number fifth data handling पढ़ेंगे आज। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि data, what do you mean by data. देखिए, data means the information gathered from somewhere, मतलब जो भी जानकारियाँ हमें डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कहीं से भी मिलती हैं। सपोज़ उस गांव में कितने आदमी हैं, उस घर में कितने फैमिली मेम्बर्स हैं, एक स्कूल में कितने बच्चे हैं, कौन सी कौन सी क्लास में कितने बच्चे हैं, उनके क्या क्या नाम हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो हमें लिख, जो हम लिख के कहीं से इकट्ठी करते हैं, पूछ पूछ के लिखते हैं, वो सारे के सारे क्या होते हैं, डाटाज होते हैं। ठीक है, अब डाटा आपके टू टाइप्स के होते हैं। ठीक है, एक प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। प्राइमरी डाटा डाटा और एक होता है सेकेंडरी डाटा। ठीक है, अब प्राइमरी और सेकेंडरी डाटा में क्या डिफरेंस है कि प्राइमरी डाटा जो हम प्रत्यक्ष डायरेक्ट रूप से जो हम जैसे पूछ के लिखते हैं, जैसे क्लास में हम पूछें कि भाई बताओ आपकी उम्र कितनी है, आपकी उम्र कितनी है, आपकी कितनी है, सब प्रत्येक बच्चे की, और फिर उसको नोट डाउन करें। जबकि सेकेंडरी डाटा क्या होता है, इनडायरेक्ट रूप से कहीं से इंफॉर्मेशन आप जो पहले से ही कहीं इकट्ठी पड़ी हैं उनसे उठा उठा के आप एक फिर उनको कलेक्ट करें तो वो एक आपको होता है सेकेंडरी डाटा। ठीक है, ये लार्ज स्केल पे होता है। ठीक है, ये सेकेंडरी डाटा। अब देखिए यहाँ पे हम जो पढ़ेंगे हमारे काम की चीज़ है, सबसे पहले जो है वो है आपका पिक्टोग्राफ। पिक्टोग्राफ देखिए, पिक्टोग्राफ का मतलब क्या है कि सपोज जैसे जो इंफॉर्मेशन है किसी, सपोज कोई डीलर है कार्स की, कोई कार का शोरूम है, और वहाँ से हमें पता लगा कि जो है यहाँ पे लिख देंगे, जैसे यहाँ पे लिख देंगे मंथ्स और यहाँ पे लिख देंगे number of car, number of cars. ठीक है, जैसे हम बात करें जनवरी, ठीक है, फिर हम बात करें फरवरी, फिर, फिर करें हम बात मार्च। ठीक है, तो सपोज़ जनवरी में उस ऑटोमोबाइल कंपनी से जो है सपोज़ फाइव थाउजेंड कार जो है परचेज की गई। फिर फरवरी में मान लो वो आपकी थ्री थाउजेंड और या फिर यूँ मान लो आप कि ये वन थाउजेंड मान लो मार्च में। ठीक है, अब देखिए इसको हम पिक्टोग्राफ में हम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे भाई। पिक्टोग्राफ आपको यदि बनाना पड़े यहाँ पे लिख देंगे हम जनवरी, यहाँ पे फरवरी और यहाँ पे मार्च, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे मेजरमेंट लिखेंगे, one unit is equal to one thousand car, ठीक है, कार्स, ठीक है, वन थाउजेंड कार्स। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फाइव कार्स की जो है पिक्चर बना देंगे हम, ठीक है। जैसे यूँ ये आपकी फाइव कार्स होगी, ठीक है। तो आपको उनकी, आप कोई भी और सिंबल भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप कार ही बनाएं। जैसे सिंबल लिख लें आप ए, ए फॉर थाउजेंड कार, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। ये लो, ये लो, ठीक है। ये होगी एक, एक, यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ पे लिखेंगे सिंबल, सिंबल में लिखेंगे वन यूनिट की जगह हम लिख देंगे, ये पिक्चर बना देंगे इसकी, ठीक है। और इसका मतलब क्या हो जाएगा आपका थाउजेंड कार हो जाएगा, ठीक है। फिर इसी तरह से यहाँ पे आपको कितनी बनानी पड़ेंगी, थ्री बनानी पड़ेंगे, ठीक है। तो वन टू एंड थ्री, ये थ्री कार्ड्स हो गई। और यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही बनानी है, ठीक है। अब देखिए सपोज यहाँ पे अप्रैल और होता, A P R I L, अप्रैल में, और उसमें होती है आपकी फाइव हंड्रेड, सपोज फाइव हंड्रेड। तो इन दैट केस हम क्या करेंगे, यदि एक ये वाली पिक्चर लाओ, ये कौन सी, ये एक पिक्चर जो है वो हंड्रेड थाउजेंड कार को रिप्रेजेंट कर रही है, तो हम अप्रैल महीने में कैसे करेंगे, अप्रैल मंथ में हम करेंगे इसकी हाफ डायग्राम बना के छोड़ेंगे। देखिए जैसे हमने इसको यूँ बना दिया, ठीक है, ये बना दिया आपका, ये, ये हाफ डायग्राम हो गया, मतलब ये हाफ जो पिक्चर शो कर रहा है ये फाइव हंड्रेड को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। ये होता है आपका पिक्टोग्राफ, ठीक है। और देखिए इसके बाद दूसरी चीज़ जो हम पढ़ेंगे वो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, बार ग्राफ। बार ग्राफ देखिए बार ग्राफ भी आपका जो है दो टाइप का होता है, एक तो सिंगल और दूसरा जो है double bar graph. Bar graph, ठीक है, बार ग्राफ। सपोज क्या है कि हम ये देखें कि कोई हम्म, हम बात करें भाई यहाँ पे जो है name of name of students लिखें, ठीक है, और यहाँ पे लिख दें marks obtained in first term, ठीक है। तो देखिए एक एक टेबल प्रिपेयर करते हैं यहाँ पे हम, ठीक है। मान लो आपके पास स्टूडेंट्स हैं, जैसे एक हो गया आपके पास रोहित, रोहित हो गया, फिर आपके पास मोनिका होती है, फिर एक बच्चा मान लो दिनेश हो गया, ठीक है, एक फिर मान लो आपके पास कौन हो गया, पूजा हो गई, ठीक है। ये चार बच्चे हैं और इनके फर्स्ट सेमेस्टर में जो है टोटल मार्क्स पूछे गए out of hundred, suppose out of hundred, ठीक है, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की बात करें हम, ठीक। तो मान लो रोहित के नंबर जो है वो सेवेंटी रहे, मोनिका के मान लो फिफ्टी रहे, और दिनेश के मान लो नाइन्टी चले गए, और पूजा के मान लो फोर्टी। फॉर एग्जांपल हमने रफली कोई ये जो है डायग्राम डाटा लिए हैं, ठीक है। तो देखिए अब इनको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, बार ग्राफ कैसे बनाएंगे इसका, ठीक है। देखिए इस तरह से हमने इनको ये इस तरह से एक टेबल बनाएंगे आप। हमेशा ऊपर की तरफ नंबर्स को लिखेंगे आप, और इधर क्या लिखेंगे, कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे किसी के नाम है या और कोई जिसके बारे में इंफॉर्मेशन है, नंबर्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमेशा आप क्या लिखेंगे, नंबर्स लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए ये आउट ऑफ हंड्रेड है, तो ये जो वन यूनिट है उसको आप कितना कह दें, वन यूनिट ये हो जाए आपका one two three four five six, चलो ये तो ऊपर जाएगा तो इसको हम ट्वेंटी कर दें, टू फोर सिक्स एट और टेन, बस और तो कुछ नहीं। ये हमारा ग्राफ ऊपर जा रहा था इसलिए हमने उसको थोड़ा सा और बड़ा कर दिया, टू फोर सिक्स एट टेन, ठीक है। और ये यहाँ तो क्या लिखेंगे हमें, मार्क्स, ठीक है।
ये लो, यहाँ पे आप इसको ट्वेल्व कर सकते हैं। और इधर हम क्या लिख दें, number of students, number of students, number of student नहीं, name of, name of, name of student. तो सबसे पहले कौन था आपके, आपके पास, रोहित। तो यहाँ पे कौन आएगा, रोहित। देन थोड़ा सा इक्वल डिस्टेंस पे हम क्या ले लेंगे, मोनिका, ठीक है। देन, देन हम ले लेंगे दिनेश, ठीक है, ये आपका दिनेश हो गया। और यहाँ पे लास्ट में आपका क्या आ गया, पूजा, ठीक है। अब देखिए, अब हम यूँ देखेंगे, इस टू का मतलब है, टू का मतलब है ट्वेंटी, फोर का मतलब फोर्टी, ठीक है। हम लिख देंगे one unit is equal to ten marks, ठीक है। ये आप ज़रूर लिखें, ये one unit is equal to ten marks, क्योंकि तो वन ये, टू ये, थ्री ये, फोर है, फाइव ये, इस तरह से। तो टू का मतलब ट्वेंटी मार्क्स हैं, तो ये यूनिट आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए रोहित ने कितने मार्क्स लिए, सेवेंटी। तो सेवेंटी ऑब्वियसली आपका सिक्सटी और एट्टी के बीच में आएगा, ठीक बीच में यहाँ तक रोहित के ठीक ऊपर आप ये थोड़ा सा पॉइंट आउट कर दें, ठीक है। और इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करके एक बॉक्स टाइप बनाएँ, दोनों साइड इक्वल डिस्टेंस रखते हुए, ठीक है। ये आपका हो गया सेवेंटी, ठीक है। रोहित ने फर्स्ट सेमेस्टर में कितने मार्क्स लिए, सेवेंटी। फिर मोनिका ने फिफ्टी, तो फिफ्टी ऑब्वियसली आपका किस में आएगा, फोर्टी और सिक्सटी के ठीक बीच में। ये हैं आपके मोनिका के मार्क्स। इसके बाद दिनेश, दिनेश गॉट नाइन्टी, तो नाइन्टी आएगा आपका एट और टेन के ठीक बीच में, ओके। ये लो, इस तरह से हमने इसका, ये आपका नाइन्टी हो गया दिनेश। और न पूजा फोर्टी, सो पूजा तो यहाँ पे जो है आपका फोर्टी पे ही आ गई है। ये था आपका सिंगल बार ग्राफ, ठीक है। अब देखिए हम बात करें डबल बार ग्राफ की। सपोज इसी क्वेश्चन को हम थोड़ा सा और बढ़ाएँ और उन्हीं बच्चों के सेकंड टर्म्स के मार्क्स लिख लें। इसी के ठीक नीचे जो है हम उनके सेकंड टर्म के marks obtain in second टर्म, ठीक है। तो सपोज ये 80, अ, लिए इसने, इसने मान लो 60 ले लिए, ये मान लो डाउन हो गया 80 पे आ गया, और ये मान लो आपका 60 पे चला गया, ठीक है। इस तरह से हमने एक टेबल और, अ, प्रिपेयर कर ली, ठीक है। अब जो है बार ग्राफ आपको इसी में शो करना पड़ेगा। देखिए रोहित ने फर्स्ट टर्म में 70 लिए, जबकि रोहित ने सेकंड टर्म में 80। तो रोहित यहाँ पे था, ये इसका बना हुआ है, इसके 80 तक पहुँच जाएँ, ये 80 है यहाँ तक, इसके साथ लगता हुआ बॉक्स आप यूज़ करें और एक लाइन जो है उसकी पहले वाले बॉक्स के, के साथ यूज़ कर लें, ठीक है। ये हो गया आपका 80, ठीक है। इसके बाद Monika got 60 marks in second term, तो सेकंड 60 पे, तो 60 तो यहाँ तक आएगा, तो इसको हम यहाँ तक जो है ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दिनेश जो है, Dinesh got 80 marks, so Dinesh जो है डाउन आता है आपका यहाँ तक, ये 80 मार्क्स पे। और Pooja got 16 second semester second term, ये आपका 60 तक आ गया है, ये लो, ये आपका 60, ठीक है, ये आपका 60 था, ठीक है। इस तरह से ये देखिए, तो, अ, ये डबल बार ग्राफ आपका हो गया है, ठीक है। अब देखिए इसमें आपको जो है ना, अ, इंडिकेशन देना पड़ेगा। ये तो चलो मैंने डिफरेंट पेन यूज़ कर लिया, सपोज आप ब्लू पेन से ही इसको आप कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप इसको यदि ब्लू पेन दोनों में है तो एक में आप इस तरह से कोई सिंबल बना सकते हैं या शैडो उसमें दे सकते हैं या लाइनिंग लगा सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है, लेकिन आप उनको अलग से शो करें, ठीक है। और फिर लास्ट में लिख भी दें कि आपने कौन सा सिंबल किसके लिए यूज़ किया हुआ है, ठीक है। आ, ये लीजिए, सपोज़ ये एक ही टाइप के पेन से थे, दोनों ही ब्लू से थे, तो यहाँ पे आपको लिखना था, आ, represent marks in first term, ठीक है। और यहाँ पे फिर इसको आप इस तरह से करके डॉटेड शो करके और आप लिख देंगे represent marks in second terms, ठीक है। ये आपका डबल बार ग्राफ होता है, ठीक है। तो अब आज के लिए इतना ही, बाकी हम जो है बाकी कल कराएँगे, इसी पे बेस्ड क्वेश्चन कुछ करने के लिए देंगे आपको गूगल क्लासरूम में। Thank you, have a nice day.